देश में लोकतंत्र की किताब का नया अध्याय साथ लेकर आई। शान से सर उठाए खड़ी संसद की नई इमारत में प्रधानमंत्री मोदी का आगमन हुआ तो उनका स्वागत परंपरागत ढंग से किया गया। शुभारंभ समारोह की शुरुआत हवन और पूजन से हुई। इसके बाद बारी थी उस ऐतिहासिक अवसर की जिसका इंतजार पूरे देश को था। प्रधानमंत्री मोदी न्यायपूर्ण और निष्पक्ष शासन के पवित्र प्रतीक सेंगोल को ग्रहण करने पहुंचे। हमारी संस्कृति से जुड़े इस महान प्रतीक के प्रति सम्मान प्रकट करते हुए पीएम मोदी ने उसे साष्टांग दंडवत प्रणाम किया। तमिलनाडु के थिरुवदुथुरई आधीनम के आधीनमों ने पीएम मोदी को सेंगोल सौंपा। पीएम मोदी ने नए संसद भवन में इस सेंगोल को स्थापित किया। सेंगोल की स्थापना के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने नए संसद भवन को राष्ट्र को समर्पित किया। लोकतंत्र के मंदिर की नई इमारत राष्ट्र को समर्पित करने के बाद नए संसद भवन में आयोजित समारोह में पहुंचे प्रधानमंत्री का स्वागत दिल खोलकर हुआ। गणमान्य हस्तियों से भरा नए संसद भवन का लोकसभा कक्ष पीएम मोदी के अभिनंदन से गूंजता रहा। लोकतंत्र की जननी भारत में लोकतंत्र के मंदिर की नई भव्य इमारत का शुभारंभ था ही ऐसा अवसर कि जोश और उत्साह हर तरफ महसूस किया जा सकता था। इस ऐतिहासिक अवसर पर पीएम मोदी ने स्मारक डाक टिकट जारी किया। पीएम मोदी ने 75 रुपए का एक विशेष स्मारक सिक्का भी जारी किया। अपने संबोधन में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जब भारत आगे बढ़ता है तो दुनिया आगे बढ़ती है। संसद का नया भवन भारत के विकास के साथ साथ विश्व के विकास का आह्वान करेगा।
आज फिर एक बार पूरा विश्व भारत को, भारत के संकल्प की दृढ़ता को, भारतवासियों की प्रखरता को, भारतीय जनशक्ति की जिजीविषा को आदर और उम्मीद के भाव से देख रहा है। जब भारत आगे बढ़ता है तो विश्व आगे बढ़ता है। संसद का ये नया भवन भारत के विकास से विश्व के विकास का भी आह्वान करेगा। 21वीं सदी का नया भारत बुलंद हौसले से भरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है। आज भारत प्राचीन कला की उस गौरवशाली धारा को एक बार फिर अपनी तरफ मोड़ रहा है।
और संसद की ये नई इमारत इस प्रयास का जीवंत प्रतीक बनी है।
पीएम।
ये हमारा सौभाग्य है कि इस पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लौटा सके हैं, उसकी मान मर्यादा लौटा सके हैं।